दोस्तों नमस्कार स्वागत आपका आप देख रहे हैं दी एच एफ एफ अड़ा खबर शत्तिसगर के सुक्मा से है जहाँ पर नकसली हमले को लेकर खबर सामने आई सुमवार कुनकसलियों ने CRPF जवानों के जॉइन पर फाइरिंग कर हमला बोल दिया इस जोरान जवावी कारवाई भी की गई इस गोलिबारी के चपेट में आकर तीन लोगों की मौत हुई है लेकिन अब इस भुटबेड पर अब सवाल खड़े हो रहे हैं दरसल गाउवालों का आरोप है कि जहां मुटफेड होने का दावा किया जा रहा है वहाँ पर नकसली थे ही नहीं जवानों ने फाइरिंग की थी इसमें नौ लोग मारे गए हैं जब कई खायल हुए हैं उदर बस्तर आई जी पी सुन्दर राज ने दावा कर दिया कि फाइरिंग में तीन लोगों की मौत थे उनके शब बरामत भी कर लिये गए फिलाल अभी उनकी शनाक्तों नहीं सकी आपको बता दें कि सुक्मा बीजापूर बॉर्डर पर इस सिलगेर गाउं में पिछले हफसे सुरक्षा बलों का कैम्प लगाया गया था गाउंवाले पिछले तीन दिनों से जवानों के कैम्प के विरोज बी प्रदर्शन कर रहे हैं गाउंवालों का आरोफ है कि फोर्स ने हमारे जल जंगल जमीन पर कबजा कर लिया सुंबार को गाउंवालों के सार की फैसिंसिंग तोड़कर कैम्प के लाके में घुसने की कोशिश करने लगे लोग तो जवानों ने उन्हें रोकने की कोशिश की इस दोरान दोनों ही पक्षों में विवाद हुआ, सब ही गोलियां चली और गोलियां चलने की आवाज आने लगी भगदर मामची और गाउवालों का ये भी कहना है कि प्रोटेशन में करीब 5,000 लोगे खटा हो गए पुलिस ने लाटी चार्ज किया है, गोलियां चलाई हैं जसमें 9 लोग मारे गए इन में से 3 शब सुरक्षा बल के जमान ले आए जबकि 6 गाउवाले ले गए उनका ये भी कहना है कि जब वो फोर्स के पास शब लेने गए तो उनने धमका कर भगा दिया आपको दाने के जहां मुट भेड हुई वो इलाका सालों से नकसली की गबजे में है और नकसलीों को डर है कि कैम्प बनने के बाद उन्हें ये जगा छोड़नी होगी इस अलाके में सड़कें भी नहीं हैं यहां पर गाउं में जरूरत पढ़ने पर एंबूलेंस तक नहीं पहुंच पाते वहीं इसको लेकर बस्तर आईजी पी सुंदर राज ने कहा है कि नकसलीों ने गाउंवालों को भड़काया है इसलिए वो कैंप लगाये जाने का विरोध कर रहे हैं अब जबानों और गाउवालों में सच कौन बोल रहा है और जूट कौन बोल रहा है ये तो वक्त आने पर पता चल पाएगा खेर इस मामले को लेकर आप क्या सोचते हैं जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं नीचे अपनी राए जरूर साजह करें और ऐसी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें दियाच एफफटा के साथ अमस्कार